टमाटर एक ऐसा फल है जिसे लगभग हर घर में या हर जगह पर किसी न किसी सब्जी के रूप में या सैलेड के रूप में खाया जाता है, क्योंकि टमाटर में बहुत सारे गुण होते हैं जो अपने हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिट देते हैं। तो इसीलिए आज आप देख रहे हैं Sourabh Kisaan और आप जानेंगे कि tamatar ki kheti आप घर पर कैसे कर सकते हैं और कैसे अच्छे से आपकी सब्जियों में ऑर्गेनिक तरीके से या अपने घर पे जो यूज़ कर रहे हैं उसमें ऑर्गेनिक टमाटर का उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए जान। टमाटर का पौधा एक ऐसा पौधा होता है जिसमें जड़ में थोड़ी जो फंगस लगने की समस्या ज़्यादा आती है, या टमाटर एक ऐसी जगह में लगाया जाए जहाँ पर उसकी जड़ें फैलने के लिए बहुत ही पर्याप्त जगह उसको मिल जाए तो बहुत अच्छा रहता है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप जैसे कोई बड़ा पोट या कोई बड़ी जो एक आजकल जो हरे कंटेनर आते हैं उनमें बड़ा कंटेनर अगर यूज़ ले रहे हैं तो आपको टमाटर का उत्पादन बहुत अच्छा मिलेगा, क्योंकि उसको जो टमाटर की जो जड़ें हैं उनको फैलने का अच्छे से स्पेस मिल जाएगा, जिससे पौधा अच्छे से बनेगा और प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा देगा। इसी के साथ साथ दूसरी बात आती है टमाटर के बीज कैसे उगाएं और किस तरह से उनको ट्रांसप्लांट करें। तो बीज उगाने के लिए आपको अच्छे से कोई भी अच्छा बीज मार्केट से ख़रीद के लाना है और उसको जो अपने ग्रीन जो अपने कंटेनर जो लेके आए हैं उसमें पीली मिट्टी या जो वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट की जो मात्रा है उसमें उसके पंद्रह से बीस बीज आपके नॉर्मल एक घर के लिए डाल देने हैं। जो डालने के बाद जब बीज जर्मिनेट हो जाए और उनके पंद्रह से बीस दिन बाद अच्छे से अपन अगर तीन से चार इंच का अगर एक पौधा हो जाता है, उस समय उन पौधों को वहाँ से निकाल कर एक एक पॉट में या एक एक जो गमला है उसमें सेपरेट रूप से लगा देवें। जैसे एक गमले में एक पौधा ही लगाए तो उसको इस तरह से ट्रांसप्लांट करने के बाद आप आगे उसकी जो प्रोडक्शन है वह ले पाएंगे। ट्रांसप्लांट करने का कारण यह रहता है कि जो इसका अगर नॉर्मल भाषा में कहें तो इसको बीजार कहते हैं, और इस बीजार को करने के बाद अगर कोई भी पौधा ट्रांसप्लांट किया जाता है तो उसका प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा आता है और उसकी जड़ें पकड़ने के बाद अगर कहीं ट्रांसप्लांट किया जाता है तो उसमें जो शुरुआती दिनों में रोग आते हैं वह भी कम देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से आप उसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आती है इसमें खाद की। खाद के लिए आप अगर घर के लिए ऑर्गेनिक रूप से खेती कर रहे हैं तो आप इसमें वर्मी कंपोस्ट का यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट में बाईस तरह के एंजाइम पाए जाते हैं जो ऑर्गेनिक रूप से काम करते हैं और इनका जो फ़ायदा है वह भी बहुत अच्छा रहता है। इसलिए आप वर्मी कंपोस्ट का ही यूज़ करें। और भी बहुत सारे ग्रोथ प्रमोटर और ये आते हैं ऑर्गेनिक रूप से, तो आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं, पर वर्मी कंपोस्ट का यूज़ ज़रूर करें।
अब आगे बात आती है कि टमाटर में किस तरीके से हम कौन सा स्प्रे करें जिससे उसमें रोग भी कम आए और हमारे जो फंगस जनित जो रोग होते हैं वो भी कम देखने को मिले। तो इसके लिए आपको ट्राइकोडर्मा ट्राइकोडर्मा विरिडी नाम से एक जैविक फफूंद आती है, उसको इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे उसकी जड़ों में जितने भी रोग आएंगे वो बिल्कुल कम देखने को मिलेंगे। और ये एक जैविक या ऑर्गेनिक तरीके की फफूंद होती है, तो यह जो मित्र फफूंद का काम करेगी और जो सामने वाली जो फफूंद जो पौधे को नुकसान पहुंचाती है उनको भी रोकने का काम करेगी। तो यह मिट्टी में डाल देने से ये फफूंद की जो बीमारियां होती है वह बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। इसके बाद अगर ऊपर कोई रोग आ रहा है, जैसे लीफ कर्ल वायरस टमाटर में बहुत ज़्यादा आता है, लीफ कर्ल वायरस या लीफ माइनर भी कह सकते हैं, दोनों जो होते हैं यह बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लीफ माइनर में जो पत्ते होते हैं उस पर लाइनें बनने लग जाती हैं और ये लाइनों का कारण ये होता है कि अंदर कोई ना कोई ऐसा जीव चल रहा है और पत्तियों को ख़राब कर रहा है। तो उसके लिए आपको organic रूप से नीम ऑयल का स्प्रे करना चाहिए, या शुरुआती दिनों में अगर आपको एक दो पत्ती ही दिख जाए तो उन पत्तियों को काट कर हटा देना चाहिए और दूर फेंक देना चाहिए, तो वह आगे नहीं फैलेगा। और इसके लिए आप फेरोमोन ट्रैप का भी यूज़ कर सकते हैं घर के ऊपर, जिससे जो मक्खी मच्छर जो इनको फैलाने का काम करते हैं वह भी रुक जाएंगे। तो इस तरह से आप टमाटर में रोग प्रबंधन भी कर सकते हैं। और अगर आपको जैविक तरीके से कोई भी इसका जो अलग से रोग आ चुका है उसका उपाय चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस तरह से आप टमाटर का प्रोडक्शन घर पर ले सकते हैं। मिट्टी में अगर बात करें तो मिट्टी के लिए आपको पीली मिट्टी, कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट तीनों का एक बटा तीन हिस्सा लेकर जो मिट्टी तैयार करनी है, जिससे भी आपको बहुत अच्छा उत्पादन मिल जाएगा। तो इस तरह से टमाटर आप घर पर उगा सकते हैं और अच्छे से आपकी जो सब्जियां हैं उनमें organic रूप से आपके स्वास्थ्य की देखभाल करते हुए आप खेती कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। टमाटर का पौधा।